Siwan ka Lal America में मचा रहा तहलका, जानकर हर कोई हुआ हैरान, हर तरफ हो रहा इसी बात का चर्चा। बिहार राज्य के सिवान के छोटे से गांव से निकलकर अमेरिका में तहलका मचाने वाला लड़का आखिर कौन है? ये लड़का यूएसए में पूरा कमाल कर दिया है। ये लड़का वहां पर एक अपना अलग ही पहचान बना लिया है, वहां के लोगों का दिल जीत लिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं सिवान के लाल आनंद कुमार की, जो अमेरिका के लोगों का दिल जीत लिए हैं। दरअसल बता दें कि बिहार के सिवान जिला के एक बार फिर सुर्खियों में आया है। इस बिहारी बाबू ने अमेरिका में अपना डंका बजाना शुरू कर दिया है। एक ऐसा बिहारी जो होटलों के जरिए एक नई मुकाम तक पहुंचा है। ये कहानी सिवान जिले के रहने वाले आनंद कुमार की है। जिला के श्रीनगर के रहने वाले आनंद कुमार अमेरिका में शेफ आनंद के नाम से जाने जाते हैं। वहीं उनका अमेरिका के सेंट पावेल में स्थित दूसरा restaurant Awadh by chef Anand का स्वाद अमेरिकन की पहली पसंद बनता जा रहा है। रेस्टोरेंट की लोकप्रियता का आलम यह है कि अमेरिका के ओहियो राज्य के गवर्नर भी अपने डिनर पार्टी के लिए इस रेस्टोरेंट को ही पसंद करते हैं। आपको बता दें कि शेफ आनंद कुमार कोरोना काल में डट कर लोगों की सेवा की। कोरोना महामारी के दौरान जहां अन्य सभी रेस्टोरेंट बंद हो गए, वहीं Awadh by chef Anand restaurant ने सभी परिस्थितियों का डटकर सेवा करते हुए ओहियो रेस्टोरेंट की ऑफिशियल और आम जनता को अपनी सेवा दी, जो निश्चित तौर पर आनंद कुमार के स्तरीय प्रबंधकीय और उद्यमी कौशल का परिचालक तथ्य रहा है। आनंद कुमार लजीज पकवान के सहारे दुनिया में छा गए हैं। उनका सपना दुनिया के बड़े शहरों में रेस्टोरेंट की श्रृंखला स्थापित करने का है। शेफ आनंद स्वाद की दुनिया में एक ब्रांड नेम बन चुके हैं। बिहार के सिवान जिला अंतर्गत श्रीनगर के रहने वाले आनंद कुमार अमेरिका में शेफ आनंद के नाम से जाने जाते हैं। वह अमेरिका में रेस्टोरेंट चेन की शुरुआत सेंट पावेल से किया। अभी तक वे दो रेस्टोरेंट खोल चुके हैं। लक्ष्य दुनिया के हर बड़े शहर में स्वाद का जादू बिखेरने का है। शेफ आनंद के रेस्टोरेंट का स्वाद इस समय अमेरिका में धूम मचा रहा है। शेफ आनंद के रेस्टोरेंट के मुरीद संयुक्त राज्य अमेरिका के ओहियो प्रांत के गवर्नर माइक डिवाइन भी है। इस वह अक्सर भोजन करने आते हैं। कहा जाता है कि स्वाद में वो ताकत होती है जो किसी को भी अपना मुरीद बना सकती है। सिवान के श्रीनगर के मूल निवासी और स्वतंत्रता सेनानी बृजकिशोर बाबू के वंशज बीएसएनएल इंजीनियर स्वर्गीय अनिल कुमार सिन्हा के द्वितीय सुपुत्र आनंद है। वह अक्सर घूमने के लिए सिवान आते रहते हैं। अमेरिका में रहने के बावजूद उनका रिश्ता सिवान से जुड़ा हुआ है। वो उनका अमेरिका के सेंट पावेल में स्थापित दूसरा restaurant Awadh by chef Anand स्वाद के आनंद से अमेरिकन को अभिभूत करता जा रहा है। इस रेस्टोरेंट की लोकप्रियता का आलम यह है कि अमेरिका के ओहियो राज्य के गवर्नर भी अपने डिनर पार्टी के लिए इस रेस्टोरेंट को ही पसंद करते हैं। सिवान के लाल शेफ आनंद स्वाद की दुनिया में अपना अनोखा मुकाम कायम करने के लिए प्रयासरत है। उनका सपना दुनिया के बड़े शहरों में रेस्टोरेंट की श्रृंखला स्थापित करने का है।
शेफ आनंद स्वाद की दुनिया में शोहरत कायम करने जा रहे हैं। भारतीय व्यंजनों के साथ अन्य व्यंजनों के स्वाद के माध्यम से अमेरिकन को अपने मुरीद बनाते जा रहे हैं। शेफ आनंद के कौशल और उद्यमिता के सम्मान स्वरूप अमेरिकी सरकार ने अपनी नागरिकता प्रदान कर दी है, लेकिन आज भी उनके दिल में हिंदुस्तान तो बसता ही है। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में जरूर बताएं।